नमस्कार शर्मिलास किचन में आपका स्वागत है आज मैं आपको बताऊंगी एक कारम पर इक व्यंज़ चने की दाल के बड़े जो की बनाने में बहुत आसाम होते हैं और खाने में बहुत स्वादिश्ट होते हैं तो देखिए उसके लिए हमने एक कटोरी चने की दाल चार- दखिए जार में में डालके दरगरा पीसेंगे पीसे समय हम इसमें एक इंच देखिये अदरक का टुकड़ा डालेगे एक हरी मिर्च काटके डालेगे और थोड़ी सी हींग डालेगे यह देखिए चने की दाल हम पीच लीए है दर्दरी अब हम इसे एक बतान में शिफ्ट करते हैं देखिए हम इसे घ्या क्या क्या मिक्स करेंगे धनिया पति धनिया पति आप इससे भी ज़्या डाल सकते हैं मेरे पास जित्ती थी मैंने डाल दी यह है बारीक कटेवे प्यास यह है हरे मिच इसके लावा आप स्प्रेंग अनियन्स का जो ग्रीन लील्स होती है हरी पतियां उसको भी बारिक-बारी काटके इसमें जरूर डालेगा लेकिन आजके लॉक्डाउन के चलते मुझे वो मिली नहीं और देखिए एक चम्मच से थोड़ा जादा नमक एक चम्मच धनिया पौडर एक चम्मच जीरा थोड़ी सी लाल मिर्च स्वादा नुसार और इसे अच्छे से मिक्स करते हैं अब हम इसमें बाइंडिंग के लिए देखिए दो चम्मच बेसल और एक से डेड़ चम्मच ये कौन फ्लार ये मिलाएंगे देखिए तेल हमारा गरम हो गया है ये मैंने चड़ाने रखा हुआ था तेल अब हम इसमें एक छोटा सा बड़ा डालके देखिए देखिए वैसे तो बड़ा बन रहा है लेकिन मुझे लग रहा है कि हमें थोड़ा सा बेसल या कौन फ्लार और मिलाना चलिए बड़े बनाना शुरू करते हैं देखिए हाथ में ऐसे बड़े लेके इसमें डाबते जाएंगे यह देखिए हाथ में लेके इसे ऐसे चप्टा कर लीजिए और भीरे से कड़ाही में छोड़िए यह देखिए बड़े हमारे तलगें हैं तो तयार है हमारे कर्मा गरम चने की तार के बड़े अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आई हो तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक कीजिए शेयर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए साथी साथ बेल बटन दबाना माम मुझेगा थेंक यू